विंग कमांडर अभिनंदन 27 फरवरी 2019 को वायू सेना स्टेशन श्रीनगर में ओपरेशनल रेडिनेस प्लैटफॉर्म पर तैनाथ थे सुबह 9 बच कर 55 मिनिट पर उननत हतियारों से लैस पाकिस्तानी वायू सेना के लड़ाकू वायू यानू को जिन में चौथी पीड़ी के उननत F-16 तथा JF-17 शामिल थे नियंत्रण रेखा की ओर बढ़ते हुए देखा गया लगबग 10 बजे आपको तुरंत शत्रू के वायू यानों को रोकने के लिए संदेश दिया गया आप व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह न करते हुए पूरी निर्भीकता के साथ आगे बढ़े असाधारन हवाई सूजबूज और शत्रू की रणनीती की जानकारी होने का प्रदर्शन करते हुए आपने अपनी वायू यान वाहित एयर इंटरसेप्ट रैडार से निम्न उचाई के वायू क्षेतर का निरिक्षन किया और पाया कि दुश्मन का वायू यान भारती लड़ाकू इंटरसेप्टर वायू यान पर घात लगाकर हमला करने के लिए नि अपने शत्रू के वायू यान पूरी तरह से तितर बितर हो गए और वापस मुड़ गए आपने शत्रू के लड़ाको बंवर्शक वायू यानों का पीछा किया और मिसाइल से एक F-16 वायू यान को मार गिराया तथा भी इस घंगोर युद्ध में शत्रू की एक BVR मिसाइ आपके वायू यान से टकरा गई और आपको शत्रू की सीमा में उतरने के लिए बाद दे होना पड़ा एक युद्ध बंदी के रूप में कैद होने के बावजूद आप पूरे सैयम, बहादुरी और गरिमा पून तरीके से शत्रूं से पेश आए जब तक आपको एक 2019 को वापस सौपा गया, तब तक आपने असाधारन दृटा बनाई रखी, इस कारे से सभी सशस्र बनों का और खास तोर पर भारतिये वायू सेना का मनोबल बढ़ा, इस प्रकार विंग कमांडर वर्तमान अभीनंदन ने अपनी व्यक्तिकत सुरक्षा की परवाह न करते तथा शत्रू के सामने अदम में साहस और शौरे का प्रदर्शन किया, ग्रूप कैप्टेन वर्तमान अभीनंदन